Nakul Mehta के बेबी announcement पर क्या आया है सुरभि चांदना का रिप्लाई। नमस्कार, मैं हूं लीसा गंगवानी। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं कि भाई नागिन फाइव में फीचर होने वाली नागिन सुरभि ने जो रिप्लाई दिया है Nakul mehta के बेबी announcement पर, उसको सुनकर फैंस अपने आप को गुदगुदाने से नहीं रोक पाए। जी हाँ, सुरभि चंदना ने इतना प्यारा रिप्लाई दिया है Nakul mehta के इस बेबी announcement पर कि आपको सुनकर भी वो बहुत अच्छा लगेगा। हम आपको बता दें कि सुरभि चंदना और Nakul mehta साथ कर चुके हैं काम सीरियल इश्कबाज में, जहां Nakul mehta प्ले करते थे मिस्टर ओबरॉय का कैरेक्टर, तो वहीं उनकी हमसफर बनी हुई थी Surbhi Chandna as Mrs Oberoi, और दोनों के बीच में एक खट्टी मीठी रिलेशनशिप जो थी वो सीरियल में काफी पसंद की गई थी। और अब ये जो ट्विटर पे इनका ये सोशल मीडिया बैंटर चल रहा है, इसको भी फैंस काफी पसंद कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि Nakul mehta कर रहे हैं baby expect with his wife Janaki Parekh. ऐसे में उन्होंने ट्विटर पे किया ये announcement और बहुत प्यारी सी पिक्चर शेयर करके उन्होंने कंप्लीट किया ये announcement. ऐसे में सुरभि चांदना का ये रिप्लाई फैंस का दिल लूट गया, क्योंकि उन्होंने कहा what a stunning looking looking baby this would be, यानी कि इनका जो बच्चा होने वाला है Nakul mehta और जानकी का बच्चा बहुत ही स्टनिंग लुकिंग होगा, यानी कि बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही चार्मिंग बच्चा होगा, ऐसा सुरभि का मानना है और हमारा भी मानना है। भाई इतने गुड लुकिंग पेरेंट्स को अगर कोई बेबी होता है तो ऑब्वियसली बहुत ही क्यूट और चार्मिंग बेबी तो होना ही होगा। ऐसे में सुरभि का जो ये रिप्लाई है इसने इंटरनेट को क्रैश कर दिया है। Fans are going gaga over her reply और इन दोनों की केमिस्ट्री आफ्टर द शो भी नजर आ रही है। ऐसे में हम आपको बता दें कि Nakul mehta जल्दी एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपना बेबी, और अभी तो हालांकि किसी प्रोजेक्ट में नहीं नजर आ रहे हैं, लेकिन सुरभि जरूर नजर आ रही हैं नागिन फाइव शो में एज द लीडिंग नागिन। अब आपका क्या रिएक्शन है इनके सोशल मीडिया बैंटर पर, सोशल मीडिया मस्ती पर, लिखकर बता दीजिए हमें कमेंट सेक्शन में, क्योंकि Nakul mehta तो हार्ट्स देते हुए नजर आए सुरभि चंदना को। आप क्या कहना चाहेंगे जरूर बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी ही सारी खबरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।